हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आज के टॉपिक में मैं आपके लिए एक Invoice Design के बारे में बताऊंगा। A4 का Invoice Design है और उसके अंदर जो एडिशनल चीज़ें मैंने ऐड कर रखी है उसके बारे में आपके लिए बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो बीजी का बाय डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट है वो भी मैं आपके लिए बता देता हूँ, और जो कस्टमर का जो रिक्वायरमेंट रहता है, अलग-अलग कस्टमरों का अलग-अलग तरह का रिक्वायरमेंट रहता है। जैसे उनकी टर्म कंडीशंस ज़्यादा होती है या फिर जैसे उनका कुछ भी एडिशनल पॉइंट रहता है उसके लिए उनको इनवॉइस को डिज़ाइन कराने की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पर अगर मैं स्टैंडर्ड वाले Bill Format को आपके लिए दिखाता हूँ तो स्टैंडर्ड वाला जो बिल का फॉर्मेट है इस तरीके से आता है, इसका यही स्टेप रहता है और इसी तरीके से दिखाई में आता है। लेकिन जो मैंने जो डिज़ाइन किया है उसमें एडिशनल पार्ट क्या है वो थोड़ा मैं आप लोगों के लिए बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो डिज़ाइन किया है, एक बार मैं क्या करता हूँ उस इनवॉइस को देख लेता हूँ, उसमें एडिशनल पॉइंट क्या है। जैसे मैंने इस इनवॉइस को बनाया, बनाने के बाद जैसे मैं इसको सेव करता हूँ तो मेरे से यहाँ से पूछा जा रहा है कि इसमें एडिशनल पॉइंट मैंने क्या ऐड कर रखा है, मैं आपके लिए दिखाता हूँ। जैसे मैंने एंटर किया, सेव किया, तो दोस्तों मैंने इस इनवॉइस के अंदर क्या कर रखा है, डिस्पैच डिटेल रिक्वायर्ड का जो ऑप्शन है मैंने वाई कर रखा है और यहाँ पे मैंने डिटेल्स डाल रखी है। और इसको भी मैंने किस पे प्रिंट करा रखा है, इनवॉइस पे मैंने प्रिंट करा रखा है। ये इसमें एडिशनल पॉइंट है। इसके अलावा जैसे मैं आप लोगों के लिए दिखाता हूँ, इसको कर दिया मैंने सेव। सेव करने के बाद अब मैंने जो डिज़ाइन कर रखा है उसमें एडिशनल पॉइंट क्या है आपको अलग से दिख जाएगा। जैसे आप इस फॉर्मेट को देखोगे तो अलग से ही आपको दिखेगा, थोड़ा अल्टरनेट Bill Format है। और यहाँ से मैंने ओवरराइट पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसको यस किया, यस करने के बाद जो मैंने इसको डिज़ाइन कर रखा है इस तरीके से डिज़ाइन कर रखा है, ये थोड़ा अलग ही आपको दिखाई दे रहा है। अब मैंने आप लोगों के लिए बताया था कि इसमें एडिशनल क्या है, जैसे आपकी कंपनी की इन्फॉर्मेशन, जितनी भी कंपनी की इन्फॉर्मेशन है वो सारी आप ऐड कर सकते हैं। जो आपका ई इनवॉइस का I R N number है वो आ जाएगा, आपका एक्नॉलेज नंबर आ जाएगा, एक्नॉलेज डेट आ जाएगा, इनवॉइस का नंबर आ जाएगा, इनवॉइस की डेट है, order number, PO number, transport का नाम है, ई वे बिल है, डिस्पैच की डिटेल के अंदर पार्टी का नाम आ जाएगा, तीन एड्रेस की लाइन आ जाएगी, जीएसटी नंबर आ जाएगा। बिलिंग शिपिंग की डिटेल भी इसके अंदर है। ई इनवॉइस का क्यूआर कोड भी बना सकते हो और ये पेमेंट का क्यूआर कोड भी आप जनरेट करवा सकते हैं। इसके बाद जैसे कस्टमर का जो भी रिक्वायरमेंट था कि सीरियल नंबर आना चाहिए, डिस्क्रिप्शन आना चाहिए, एचएसएन आना चाहिए, क्वांटिटी आना चाहिए, यूनिट इसके बाद discount quantity, MRP, basic rate, इसके अलावा जीएसटी का परसेंटेज है और अमाउंट है, ठीक है। इसके अलावा इसमें यहाँ पे जिस भी टर्म कंडीशन है वो मैंने ऐड कर रखी है, बैंक की डिटेल ऐड कर रखी है। इसके अलावा कंपनी का जो भी नेचर मोहर रहता है वो भी मैंने इसमें लगा रखा है। अब अगर आप लोग इसको देखते हो, अगर मैं इसको थोड़ा छोटा करके आपके लिए दिखाता हूँ तो ये इसमें आइटम भी आपके ज़्यादा आ रहा है, बिलिंग शिपिंग की डिटेल भी इसके अंदर आ रही है और आपके जो रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं। अब क्या होता है कि आपका जो डिफ़ॉल्ट बिल फॉर्मेट रहता है उसके अंदर अगर आपको कुछ भी एडिशनल पॉइंट चाहिए होता है उसके लिए आपको इनवॉइस को डिज़ाइन कराना ही पड़ता है। तो विदाउट इनवॉइस डिजाइनिंग के आप एडिशनल जो पॉइंट चाहते हो, अभी जैसे डिस्पैच की डिटेल है, डिस्पैच की डिटेल आपकी कोई सी भी कंडीशन में नहीं आएगी क्योंकि बीजी के अंदर जो डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट है उसके अंदर ऐसा फैसिलिटी नहीं दे रखी है कि डिस्पैच डिटेल को भी प्रिंट करा सकते हैं। तो जैसा कस्टमर का रिक्वायरमेंट रहता है उसी हिसाब से इनवॉइस को डिजाइन किया जाता है। तो दोस्तों अगर आप लोगों का भी इस तरह का कोई इनवॉइस डिजाइन कराना चाहते हैं, A4 का इनवॉइस है और इसमें जो जो भी कस्टमर का रिक्वायरमेंट रहता है उसको सारी को उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल की जाती है। जो भी कस्टमर मेरे पास इनवॉइस डिज़ाइन के लिए आता है तो उनका इनवॉइस बना के और मैं अपना जो यूट्यूब चैनल है उस पर अपलोड करता हूँ, उससे लोगों को पता चले कि Busy Accounting Software के अंदर इनवॉइस को भी डिजाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने भी अगर सोच रखा है कि इनवॉइस को डिज़ाइन कराना है तो आप लोग करा सकते हैं। मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है 8000929928। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.